हिमाचल में भारतीय जनता पार्टी रिवाज बदलने के लिए प्रचार में जान फूंक रही है। प्रधानमंत्री मोदी समेत कई प्रदेशों के मुख्यमंत्री, सात से ज्यादा केंद्रीय मंत्री, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और दूसरे बड़े नेता एक दिन में दो से चार रैलियां कर रहे हैं। भाजपा के ज्यादातर लीडर डोर टू डोर और गली गली जाकर वोट मांग रहे हैं। दूसरी ओर कांग्रेस भी प्रचार प्रसार में जुटी है। कांग्रेस का प्रचार अभियान पूरी तरह से प्रदेश अध्यक्षा प्रतिभा सिंह, नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री और चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू पर निर्भर है। हालांकि ये जरूर है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष समेत दूसरे बड़े नेताओं के न आने से कांग्रेस के प्रचार को धार नहीं मिल पा रही, लेकिन प्रियंका गांधी ताबड़तोड़ रैलियां कर माहौल कांग्रेस के पक्ष में बनाने में जुटी हैं। वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय नेताओं में से चुनाव पर्यवेक्षक सचिन पायलट भी हिमाचल पहुंचकर प्रचार में जान फूंक रहे हैं। कांग्रेस सत्ता में वापसी को छटपटा रही है। इस बार रिवाज बदलेगा या ताज, ये तो 8 दिसंबर को पता चल पाएगा। हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनावों को लेकर प्रचार प्रसार चरम पर है। बस कुछ दिन और फिर अगले पांच सालों तक प्रदेश में शांति देखने को मिलेगी। लेकिन आज हम किसी राजनीतिक नहीं बल्कि एक ऐसे विषय को लेकर चर्चा करेंगे जिसका सीधा सरोकार आम जनता से है। हिमाचल की आम जनता के लिए आगामी पांच दिन मुश्किलों भरे रहेंगे। हिमाचल विधानसभा चुनावों के चलते हिमाचल प्रदेश में पांच से छह दिन सवारियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। कारण ये है कि hrtc की 2400 बसों की ड्यूटी पोलिंग बूथों के लिए लगाई गई है। ये बसें पोलिंग पार्टियों को लेकर जाएंगी। 8 नवंबर यानी आज से लेकर 12 नवंबर तक सरकारी बसें अब रूटों पर कम ही दिखने वाली हैं। इस संबंध में चुनाव आयोग ने आदेश दिया है और चुनावी ड्यूटी के लिए लगाई जाने वाली बसों की संख्या सुनिश्चित कर दी गई है। इसके लिए नोडल परिवहन अधिकारी ने सभी आरएम से मीटिंग कर एक प्लान भी तैयार कर लिया है। ये बसें जहां से पोलिंग पार्टियों को मतदान केंद्रों से छोड़ने जाएंगी, वहां से मतदान खत्म होने पर बाद में उन्हें वापस भी छोड़ेंगी। इसके अतिरिक्त ईवीएम को स्ट्रांग रूम तक पहुंचाने के लिए भी मौजूद रहेंगी। शिमला की 232 बसें चुनावी ड्यूटी पर लगेंगी। इसमें रामपुर के लिए 30 बसें, ठियोग के लिए 35, जुब्बल कोटखाई के लिए 27, चौपाल के लिए 30, शिमला शहरी के लिए 11 और कसुम्पटी विधानसभा क्षेत्र के लिए 22 बसें चुनावी ड्यूटी पर हैं। हिमाचल प्रदेश में 12 नवंबर को मतदान होगा, इसीलिए आज से लेकर 12 नवंबर तक रूटों पर लोगों को कम ही बसें मिलेंगी। चुनाव आयोग के आदेशानुसार चुनावी ड्यूटी के लिए लगाई जाने वाली बसों की संभावित संख्या तय कर दी गई है। प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्रों के लिए संबंधित डिपो से बसें भेजी जानी है। hrtc की बसों में जीपीएस लगाया गया है ताकि बसों को ट्रैक करके पता लगाया जा सके कि वे किस रूट से होकर जा रही हैं। जीपीएस लगाने का मकसद चुनाव में पारदर्शिता बरतना है। बसों को उन्हीं रूटों से गुजरना होगा जो चुनाव आयोग ने तय कर रखे हैं।